Hello my dear friends, welcome to Anupama's kitchen world. Friends, आज मैं लेके आई हूँ एकदम यूनिक सी और नई रेसिपी हरे चने के पापड़। कभी सुने हैं आपने? यूट्यूब पर पहली बार आई है चने के पापड़ की recipe. Friends, first time on YouTube है, देखिएगा ज़रूर। हवा से भी हल्के, रुई से हमारे पापड़ बनेंगे, एकदम ट्रांसपेरेंट और एकदम सीधे, बिल्कुल भी मुड़े हुए नहीं है हमारे पापड़। सूखने के बाद भी एकदम सीधे गोल गोल बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स, इनके सीधे रहने का राज भी मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी। ये देखिए, सूखने के बाद भी बिल्कुल सीधे के सीधे हैं। तो ध्यान से देखिएगा वीडियो को, बिल्कुल स्किप मत करना और आपको पता चलेगा कि हमारे सूखने के बाद भी पापड़ एकदम सीधे कैसे हैं। तो हरे चने के पापड़ पहली बार आपने सुने होंगे, देखे होंगे, लेकिन आप जिसको भी खिलाएंगे ना वो आपसे यही पूछेगा कि आपने कैसे बनाए। लिए हमने लिए हैं हाफ बोल हरे चने, जो छोलिया होता है ना वही है ये हरे चने, कच्चे हरे चने। आज हम इसी से पापड़ बनाने वाले हैं फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम अपने हरे चने को हमने बहुत अच्छे से वॉश करके ले लिया था, तो हमने इनको ब्लेंडिंग जार में डाल दिया है। अच्छे से ब्लेंड करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और हाफ चने के हिसाब से हम टोटल एक कप पानी लेंगे। और यहाँ पे हाफ कप ही हमने साबूदाना लिया था, उसको अच्छे से भिगो के छोड़ दिया था एक घंटे पहले, फूल के एक कप हो गया है ये। तो एक कप हम साबूदाने का और एक कप हम चने के हिसाब से दो कप पानी यूज़ करेंगे इसमें। अभी फ़िलहाल हमने थोड़ा सा ही पानी डाला है, बाकी हम बाद में यूज़ करेंगे। तो इसको एक ब्लेंडिंग जार में डाल के अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो टोटल हमें आ, हमारा हाफ कप चने, हाफ कप sabudana, टोटल एक कप हुआ। तो उसमें डबल पानी डालना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालना है, सिर्फ डबल पानी का रेशियो रहेगा, तभी हमारे पापड़ एकदम बढ़िया बनेंगे। तो यहाँ पे हमने थोड़ा गुनगुना पानी ले लिया है, एक बोल हमने डाल दिया है, आधा बोल हमने पीसने में यूज़ किया था और आधा हम अपने जार को धो के डाल यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पहले हम इसको अच्छे से छलनी में छान के लेंगे ताकि कोई भी मोटे पीस हो ना वो छलनी में निकल जाएं। और ये थोड़े मोटे बचे थे तो दोबारा पीस के मैंने ले लिया है। और ये जो आधा कप पानी और बचा था ना वो भी मैंने डाल लिया है। तो टोटल यहाँ मैंने दो कटोरी पानी डाला है, क्योंकि हमारा बैटर टोटल दो एक कटोरी था तो उसका डबल हमने पानी लिया है। इसको गैस की फ्लेम पे रख देंगे और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें इसे कुक करना है थिक कंसिस्टेंसी आने तक, जब तक कि ये हल्का ट्रांसलूसेंट सा नहीं हो जाता बैटर हमारा। तो यहाँ एक बात ध्यान रखना है फ्रेंड कि बैटर को कच्चा बिल्कुल भी नहीं रहने देना है। अच्छे से सात से आठ मिनट हमें इसे पकाना है। और ये देखिए हल्का ट्रांसपेरेंट हो गया है, मैंने कट नहीं किया है बिल्कुल भी। और ये देखिए ट्रांसपेरेंट सा हो गया है। और जब हम स्पैचुला से करेंगे ना हमने इसमें साथ में नमक और जीरा ऐड कर लिया है। ना कोई बेकिंग पाउडर डालेंगे, ना कोई बेकिंग सोडा। बिना बेकिंग पाउडर बिना बेकिंग सोडा के भी हमारे पापड़ बहुत ही ज़्यादा फुल फ्लफ़ी बन के तैयार होंगे। और ये देखिए दूसरी पहचान ये है कि इतनी इस तरह से बबल आने चाहिए हमारे बैटर में। मोटे मोटे बबल आ रहे हैं ना, इसका मतलब हमारा बैटर पक गया है अच्छे से। एक ये है कि स्पैचुला से जब आप उसको गिराओगे ना तो लास्ट बूंद उसकी थोड़ा देर से गिरनी चाहिए, इसका मतलब हमारा बैटर पक गया है। तीसरी पहचान ये है कि प्लेट में इस तरह से बैटर डालोगे ना आप तो वो इधर उधर मूव नहीं होगा, पानी की तरह बहेगा नहीं, एक जगह स्टिफ रहेगा। तो दो तीन पहचान मैंने बता दी है बैटर चेक करने की। एक ये बबल आने चाहिए बड़े बड़े से, दूसरा स्पैचुला से जब आप गिराओ तो लास्ट ड्रॉप देर से गिरनी चाहिए, तीसरा आप प्लेट पे डाल के चेक कर सकते हो। तो बैटर को हमने सात से आठ मिनट अच्छे से कुक कर लिया था, थिक कंसिस्टेंसी में आ गया है। अब हम आ गए हैं यहाँ धूप में और हमने एक मोटा पॉली बैग ले लिया है, आटे के जो पॉली बैग आते हैं ना वही लिया है हमने। आप चाहो तो किचन मैट पर भी, फ्रीजर मैट होते हैं ना जो, उन पे भी इनको फैला सकते हो। तो ध्यान रहे मोटे वाले पॉली बैग पे ही फैलाने हैं, तभी हमारे पापड़ एकदम सीधे बने रहेंगे, बिल्कुल भी भी मुड़ेंगे नहीं। तो यही राज है कि हमारे पापड़ सूखने के बाद भी एकदम सीधे कैसे बने रहें। तो हमें इनको पूरे दिन की धूप लगानी है और बिल्कुल सूखने के टाइम तक हमें इसे पलटना नहीं है, तभी हमारे पापड़ एकदम सीधे बने रहेंगे सूखने के बाद भी। तो ये देखिए एक पूरे दिन की धूप हो गई है और ये देखिए हल्के से गीले हैं लेकिन ऊपर की सतह इनकी सूख गई है। मैं इन्हें अभी नहीं पलटूंगी, तो पूरा सूखने दूंगी, उसके बाद ही इनको पलटूंगी, तभी ये एकदम सीधे बने रहेंगे। तो ये देखिए नेक्स्ट डे भी हमने थोड़ी धूप लगाई है और कुछ पापड़ हमारे सूख गए हैं, कुछ थोड़े गीले हैं। मैं आपको जो सूख गया है उसको उतार के दिखाती हूँ। ये देखिए ये सूख गया है और कितना ट्रांसपेरेंट और पतला सा पापड़ बन के हमारा तैयार हुआ है। ये देखिए कितना ट्रांसपेरेंट है और जब इसको हम तेल में डालेंगे ना तो एकदम से फूल जाएंगे। ये देखिए कितने अच्छे बड़े बड़े गोल गोल हमारे एकदम सीधे हैं सूखने के बाद भी पापड़। तो यही राज है कि सूखने के टाइम तक हमें इन्हें पलटना नहीं है, अपने आप सूखने देना है। उसके बाद ये पॉली बैग को अपने आप ही छोड़ देंगे और ये सीधे के सीधे बने रहेंगे। तो फ्रेंड्स देखा आपने, हमारे पापड़ सूखने के बाद भी एकदम सीधे हैं, बिल्कुल भी मुड़े नहीं हैं। अब चलिए मैं इनको आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ। तो चलिए अब मैं इनको आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ। ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए और चिमटे की हेल्प से इस तरह से डालेंगे और एकदम से निकाल लेंगे। डालते के साथ ही एकदम से भुन जाता है फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा देर बिल्कुल भी नहीं लगती है। ये देखिए जैसे ही डाला कुछ ही सेकंडों में हमारा पापड़ बनके तैयार हो जाता है। तो इसी तरह वन बाय वन हम अपने सारे पापड़ को मीडियम हॉट ऑयल में डालेंगे और एकदम से निकाल लेंगे, वरना इनका कलर ज़्यादा चेंज हो जाएगा। तो साबूदाने को पापड़ को फ्राई करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो देखा फ्रेंड्स आपने, आज हमने एक यूनिक सी रेसिपी ट्राई की है, हरे चने के पापड़।
कभी सुने थे आपने हरे चने के पापड़? सूजी के पापड़, चावल के पापड़ बहुत सुने होंगे, लेकिन हरे चने के कभी नहीं सुने होंगे। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आज मैं आप सबके सामने एक यूनिक सी रेसिपी लेके आई हूँ। ये मैंने खुद से अपने आप से ट्राई की है, पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी हरे चने के पापड़ की रेसिपी। तो फ्रेंड्स कैसी लगे आप सबको मेरे ये एफर्ट और मेरी ये नई रेसिपी एकदम आ, इस रेसिपी को आप अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना ताकि वो भी इस नई सी रेसिपी का मज़ा ले सकें और बना सकें। इसकी आवाज़ मैं आपको सुना देती हूँ, देखिए कितने क्रंची क्रंची करारे बने हैं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आप सबको मेरी ये वीडियो? I hope आप सबको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye and enjoy your hare chane ke papad. Happy Holi in advance. Bye bye.